हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ पनीर की बहुत ही rich flavour recipe paneer pasanda. इस रेसिपी को आप अपने घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। paneer pasanda बनाने के लिए मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज, 2 हरी मिर्च जिसको कि रफली चॉप कर लिया है। थोड़े से पानी में 3 से 4 मिनट के लिए इसको उबालेंगे। प्याज हमारा ट्रांसपेरेंट हो चुका है। फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। अब पनीर के पीसेस कट करेंगे। उसके लिए जो साइड का एक्स्ट्रा पनीर था उसको निकाल दिया है और इसको हम रेड ट्रायंगल शेप में कट करेंगे। इस तरह के शेप में हमें पनीर चाहिए। इसको साइड में रख देंगे और ये जो छोटा छोटा पनीर है इसकी हम स्टफिंग बनाएंगे। इसमें हम 4 से 5 काजू, 5 से 6 किशमिश को छोटा छोटा कट कर लिया है, इसको डाल देंगे। काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग हमारी अच्छे से मैश हो चुकी है। अब हम इसको जितने हमारे पनीर के पीसेस हैं उतने भाग में हम इसको डिवाइड कर लेंगे। अब 2 पनीर के पीस लेंगे और उसके बीच में जो स्टफिंग तैयार किया है उसको रखेंगे। ऊपर से हम एक पीस रख के और अच्छे से प्रेस कर देंगे। इसी तरह से हम सारे पीसेस तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं, इस तरह से इसको प्रेस करेंगे और इसके ऊपर ये पीस रख देंगे। सारे पीसेस हमारे तैयार हो चुके हैं। अब हम पैन गरम कर लेते हैं। फ्लेम मीडियम रखेंगे। मैंने सेलो फ्राई किया है, आप इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। 3 चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर गाढ़ा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके बाद जो हमारे पनीर के पीसेस हैं उनको उसमें डिप करेंगे और इस तरह से डाल देंगे। इसी तरह से हम सारे पीसेस डाल देंगे। फ्लेम मीडियम रखेंगे और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। जब हमारे पीस एक साइड से पक जाएंगे तब हम इनको पलट कर दूसरे साइड पका लेंगे। इसी तरह से अगर आप डीप फ्राई कर रहे हैं तो इसी तरह से कर सकते हैं। पीसेस हमारे पककर तैयार हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से सारे पीसेस निकाल लेंगे और जो हमारा एक्स्ट्रा ऑयल है उसको हम निकाल देंगे। अब हम ग्रेवी बनाकर तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक तेज़पत्ता, 4 छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, 4 से 5 काली मिर्च सारी चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे। उसके बाद ये 3 से 4 कली लहसुन और 1 इंच अदरक के टुकड़े को पेस्ट बना लिया था, उसको भी डालकर पका लेंगे। और इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे। फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। ये जो बॉयल किया हुआ प्याज और हरी मिर्च थी उनका पेस्ट बना लिया था, अभी हम उसको डालकर भी पका लेंगे। साइड से ऑयल दिखने लगा है, इसका मतलब मिश्रण पककर तैयार है। अब हम आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप जितना स्पाइसी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से आप लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम टोमेटो प्यूरी डालेंगे। ये मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर घर में ही पीस कर तैयार किया है। थोड़ी देर चलाते रहेंगे और ये कुछ इस तरह से दिखने लगेगा। सभी मसाले हमारे पककर तैयार हैं। अब हम अपनी ग्रेवी में रिच फ्लेवर लाने के लिए आधे घंटे के लिए 8 से 10 काजू भिगोए थे, उसका पेस्ट बनाया है, उसको भी डालकर हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम आधे चम्मच चीनी डालेंगे, इससे ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसको पकाने के बाद 1 बड़े चम्मच क्रीम डाल देंगे। ये मैंने मार्केट की क्रीम का इस्तेमाल किया है, आप घर की मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 4 से 5 छोटी इलायची को छीलकर उनका पाउडर बनाया था, उसको भी डाल दिया है। थोड़ी देर पकाने के बाद अब हम इसमें पानी डालेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें 1 चम्मच नमक डालेंगे। नमक अपने स्वादानुसार ही डालें और इसको 3 से 4 मिनट ढककर पकाएंगे। 3 से 4 मिनट हो चुके हैं, ग्रेवी में उबाल आ चुका है। अब फ्लेम बंद कर देते हैं। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और ये देख सकते हैं कि ग्रेवी हमारी कितनी सुंदर दिख रही है। इस ग्रेवी का बहुत ही रिच फ्लेवर आता है और ये पनीर हमारा बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। इसलिए इस पनीर पसंदा को आप अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसकी हरे धनिए से गार्निशिंग करेंगे और ये लीजिए हमारा पनीर पसंदा बनकर तैयार है। आप इसको नान के साथ, रुमाली रोटी, पुलाव, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Thank you.